तो दोस्तों आप देख सकते हैं क्लच पैड, ब्रेक पैड और एक्सीलेटर पैड। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए, आपको मैं दिखाना चाहता हूँ, ये क्लच है, ये देखिए क्लच है दोस्तों, ये है ब्रेक और ये है एक्सीलेटर। दोस्तों आप पैर का डायरेक्शन अच्छे से और ध्यान से देखें। इस वीडियो में आप पैर का डायरेक्शन अच्छे से देखें। जो हमारे लेफ्ट साइड का पैर है दोस्तों, वो हमेशा हमारे क्लच पे रहेगा और राइट साइड के पैर से हम एक्सीलेटर और ब्रेक को कंट्रोल करेंगे। आप देखें एक्सीलेटर और ब्रेक कैसे इनपुट होता है। ये हमने एक्सीलेटर को दबाया और ये ब्रेक को दबाया, एक्सीलेटर लिया, ये क्लच है, ध्यान से देखें, और राइट साइड के पैर से एक्सीलेटर लिया, ब्रेक लिया, accelerator brake, accelerator brake, accelerator brake. यही प्रोसेस आपको अपने कार पे इनपुट करना है। तो फ्रेंड्स हम यहाँ अपने गियर को देखते हैं। ये है फर्स्ट गियर, ये है सेकेंड गियर, ये है थर्ड गियर फ्रेंड्स, ये फोर्थ गियर और ये रिवर्स गियर। तो फ्रेंड्स हम देखते हैं कि हमें अपने गियर कैसे लगाना है। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए, आप बीच में करते हैं तो ये न्यूट्रल पे आ जाता है गाड़ी। आप ये चेक कर सकते हैं राइट और लेफ्ट मूवमेंट करके कि आपका गियर से हटा हुआ है गाड़ी, न्यूट्रल पे है गाड़ी। और फ्रेंड्स अब हम देखते हैं कि हमें गियर कैसे इनपुट करना है। तो फ्रेंड्स हम लेफ्ट लेके आगे बढ़ाते हैं तो ये फर्स्ट गियर, नीचे आते हैं सेकेंड गियर फ्रेंड्स, और जस्ट हम थोड़ा राइट लेके फ्रेंड्स आगे मूव करते हैं गियर को तो ये थर्ड गियर में आ गया और नीचे फोर्थ गियर में आ गया फ्रेंड्स। और ये हल्का राइट लेके हम जब नीचे की ओर करते हैं गियर लीवर को तो ये रिवर्स गियर में आ जाता। तो दोस्तों आप पुनः गियर लीवर को देखें कि किस तरह गियर इनपुट हो रहा है। तो दोस्तों आपने यहाँ देखा कि हमारा क्लच कहाँ है, ब्रेक कहाँ है और एक्सेलेटर कहाँ है। तो फ्रेंड्स इसके बाद मैंने आपको वीडियो के माध्यम से ये भी बताया कि आपको अपने पैर का डायरेक्शन किस दिशा में रखना है, कैसे आपको अपना पैर का इस्तेमाल करना है, राइट पैर का इस्तेमाल और लेफ्ट पैर का इस्तेमाल कैसे आपको करना है। तो दोस्तों इसके बाद हमने आपको बताया कि यहाँ आपको गियर किस तरह से लगाना है और आपको गियर किस तरह से स्मूथली लगाना है। तो दोस्तों इसके बाद जो मेन टॉपिक आता है वो है गाड़ी को उठाना, क्योंकि दोस्तों जो है पेट्रोल गाड़ी, वो बहुत ही हल्की होती है, वो बहुत ही स्मूथ होती है। अगर आप अचानक से क्लच को छोड़ देते हैं तो आपका गाड़ी तुरंत झटके से बंद हो जाता है। तो इसी चीज़ को फ्रेंड्स मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ कि आपको अपने क्लच को किस तरह से इस्तेमाल करना है और गाड़ी को उठाना है। आप अगर अपने क्लच को इस्तेमाल करना सीख जाते हैं दोस्तों तो समझिए आप अपने गाड़ी का 50 परसेंट ड्राइव करना सीख गए हैं। तो दोस्तों चलिए हम दिखाते हैं कि आपको अपने क्लच का इस्तेमाल किस तरह से करना है। तो दोस्तों चलिए हम अपने गाड़ी को करते हैं स्टार्ट और ये हम अपने की को मूव करते हैं तो गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखें ध्यान से कि आपको एक्सीलेटर और क्लच का इस्तेमाल कैसे करना है। आप धीरे धीरे जब गाड़ी उठाते हैं तो धीरे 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 आपको क्लच को छोड़ना है, धीरे धीरे हल्के हल्के आहिस्ते आहिस्ते क्लच को छोड़ना है और एक्सीलेटर हल्का हल्का लेना है दोस्तों। दोस्तों अब हम सेकेंड गियर लगाते हैं, ये क्लच लिया और ये सेकेंड गियर पे आ गई गाड़ी और हल्के हल्के आहिस्ते आहिस्ते क्लच को छोड़ रहे हैं और एक्सीलेटर इनपुट कर रहे हैं और हमारी गाड़ी बिना किसी परेशानी की आगे मूव कर रही है।